वल्लाही ये फ़ोन पड़े हुए हैं जब से लिया हो, मेरे को आज तक ना मेरे माँ का फ़ोन आया और ना बाप का फ़ोन आया।
फिर बाद में कभी ज़्यादा कॉल आए तो फिर नहीं कॉल करके बोलते क्या मम्मी सता रहे हो, दोस्त लोग के साथ बैठा हो।
बाप की एक कैफियत होती है, अरे यार गिरेगा, अरे मतलब भागता है। तो उसके अम्मी ने बोले बेटा समझ में आया।
मैं रोया तो रोई मेरी प्यारी माँ है मेरी।
माँ बाप के ऊपर जो चीज़ मैं महसूस करता हूँ ना, इंसान को जब तक कि कोई चीज़ की कमी ना हो ना तो उसे एहसास नहीं होता। माँ बाप बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं लाइफ में, कि मेरे कांधे पे जब जिम्मेदारी का बोझ बढ़ जाता है तो मुझे मेरा बाबा याद आता है। महज तीसरी में था मैं तो मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया। चौथी या पाँचवीं के स्टार्ट में मेरे अम्मी का भी इंतकाल हो गया। तो जो बच्चे अपने माँ बाप को झिड़कते हैं, वल्लाह ही बता रहा हूँ, वल्लाह ही बता रहा हूँ, उन्हें अंदाज़ा नहीं है वो क्या कर रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ने माँ के कदमों के नीचे जन्नत रखा और बाप जन्नत का दरवाज़ा है। क्या जन्नत अल्लाह की रहमत के सिवा नहीं मिलेंगी, उसके लिए वैसे अमाल करने पड़ेंगे, उसके बाद अल्लाह की रहमत हो। लेकिन अल्लाह ने उस जन्नत को माँ के कदमों के नीचे रखा है, माँ के, तो मजाक नहीं है वो। और बाप जन्नत का दरवाज़ा है। और आज हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं, जब अपने Parents अपने बच्चों को देखते हैं, खास करके यूथ, कि वो गलत रास्ता में है, तो उन्हें टोकते हैं, तो घर वालों के बच्चों के तेवर रहते हैं, अरे यार तुम हमको ही बोलते हैं, दूसरे बच्चे करते हैं, अरे यार ऐसा, ये नहीं होगा और ये नहीं होना चाहिए। अब कहीं ना कहीं Parents है भाई, एक माँ अपने बच्चे को बिगड़ते हुए कैसा देखेंगे, एक बाप अपने बच्चे को बिगड़ते हुए कैसा देखेंगे, तो टोकते हैं वो।
ऐसा जो तुमने अभी बोले क्या जो आज के यूथ में जो रोकते हैं घर वाले, तो ऐसा तो आजकल बहुत ज़्यादा ही होता है। कहीं नहीं, मैं भी समझो कभी दोस्त लोग के साथ जाने का रहेगा तो घर में बोलते हैं क्या मेरे को इधर घूमने जाने का है, तो घर वाले बोलेंगे नहीं जाने का, तो फिर मेरी ज़िद नहीं मेरे को जाने का, उन लोग जाते तो फिर मैं क्यों मत जाऊँ, तो बोलते कि तेरे अच्छे के लिए ही बोलते, लेकिन आजकल इन्होंने क्या समझते नहीं है कि जाने का तो है ही, तो ज़िद पे अड़ेले रहे। तो ये आज यानी मैं वही बोलना चाहता हूँ कि अपन समझते नहीं है, यानी फिर भी माँ बाप बोलेंगे बोलेंगे लेकिन अपन सुनेंगे नहीं, एक कान से सुने एक कान से निकाले। तो मैं वही बोलना चाहता हूँ कि यानी अपन ने अपने माँ बाप की यानी सुनना चाहिए। फिर भी यानी थोड़ा थोड़ा यानी पहले ऐसा नहीं होता था क्या तुम यानी मम्मी ने बोले तो ये करने का, तो नहीं कि ज़िद पे अड़ेला नहीं करूँगा नहीं मैं तो जाके ही रहूँगा।
तो फिर वो अपने ज़िद पे अड़े ला रहा है, शैतान उस यानी हावी हो जाए।
बरोबर बरोबर, क्या माँ बाप की नकार के वो चीज़ कर लेता था आदमी।
माँ हाँ, कर लेता था, यानी इधर जाने का है, यानी तो जाना ही है।
हम्म।
दोस्त लोग का सोचते हैं, यानी माँ बाप बोलेंगे नहीं जाने का तेरा अच्छे के लिए, लेकिन फिर अपन ने क्या बोले, अरे दोस्त लोग फिर क्या बोलेंगे, फिर दोस्त लोग बोलेंगे तू नहीं आता है या ऐसा वैसा, फिर दोस्त लोग के इसमें अपन भी गुमराह हो जाते, फिर बोलते चलो जान दो अभी जाते हैं, लेकिन माँ बाप का एक भी ये नहीं कुछ वैल्यू ही नहीं रखते, ख्याल ही नहीं रखते।
हम्म। बरोबर। वैल्यू नहीं रखते, ख्याल ही नहीं रखते।
अगर अपन बोलना चाहेंगे नहीं, समझो तुम अभी ये नहीं अपन का घूमने गए तो फिर माँ बाप ये नहीं बोलेंगे नहीं ये जगह बुरी जगह है ये वो, फिर भी बोलते नहीं दोस्त लोग उन लोग कैसे जाते हैं, फिर उन लोग जाते उन लोग को कुछ नहीं होता है, फिर भी अपन को कुछ एहसास ही नहीं होता है।
बरोबर। हम्म। हम्म। बरोबर।
तो आज जो जिसके माँ बाप नहीं है उनको ये एहसास है कि वो कितनी बड़ी चीज़ खो के बैठे, लेकिन अपने को एहसास नहीं है।
हम्म। सही बात।
जिस दिन इन्हें ऐसा समझ में आएगा, एकदम इन्हें दिल से जान लेंगे, तो फिर अपने को समझ में आएगा कि क्या माँ बाप कितनी बड़ी चीज़ है।
बरोबर। सही सही बात है माशाअल्लाह। प्लीज़, जैसे हमारे एक भाई है माशाल्लाह, वो अब बाप बन गए, उनका बच्चा एक डेढ़ साल का है। उन्होंने एक बात मुझे जब बोले, वो चीज़ को हम दोनों ने सोच के कि हकीकत में माँ बाप क्या चीज़ है। मतलब उसका बच्चा जब भी बिस्तर के कोने पे आता है रेंगते हुए, बाप की एक कैफियत होती है, अरे यार गिरेगा, अरे मतलब भागता है। तो उसके अम्मी ने बोले बेटा समझ में आया कि इतना जब औलादों को पालते हैं, इतना नाज से उसके लिए इतनी फ़िक्र में लगे रहता और जब बड़ा होके वह औलाद नाफरमान निकलती है तो कैसा लगता कि अब तो तुम भी बाप बने हो ना, कि तुम्हारा बच्चा रेंग के सिर्फ बिस्तर तक आता है तो तुम्हारी आह निकलती है। तो जो अभी जैसे उन्होंने पाले उनके बच्चों को, और बच्चे बड़े होके जब नाफरमान निकलते, कोई कोरेक्स में है, कोई चरस में है, कोई जीना में है। अरे तुम क्या चाहते हो माँ बाप से ये भी हक उनका छीने क्या वो तुमको इस चीज़ पर टोके भी नहीं, बोले भी नहीं? अरे कौन टोकेगा और कौन बोलेगा? अरे तुम लोगों को फ़ोन आते हो, तुम लोग चिढ़ते हो क्या माँ का फ़ोन आ रहा है, बाप का फ़ोन आ रहा है, अम्मी का फ़ोन आ रहा है, अब्बा का फ़ोन आ रहा है, वालिद का आ रहा है, वालिद का। वल्लाही ये फ़ोन पड़े हुए हैं जब से लिया हो, मेरे को आज तक ना मेरे माँ का फ़ोन आया और ना बाप का फ़ोन आया। खुश नसीब हो तुम लोग, खुदा की कसम। ये बात बोलने की नौबत इसके लिए आई है कि आज हम देख रहे हैं हमारा मुस्लिम माशरा अपने माँ बापों को जाकर आश्रमों में छोड़ रहा है, ओल्ड ओल्ड हाउस में, कि ये हमारी तरबियत है जिसके ज़रिए तुम जन्नत में जाने के रास्ता है। इंशाअल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और बशारत मिली, तुम उन्हें कहाँ छोड़ के आ रहे हो और लोगों से कहते हो हमारे लिए दुआ करें। जिनकी खिदमत करके तुमको जन्नत लेना है उनको तुम हकालते हो और बोलते हो कि हमारे लिए दुआ करें।
फारिस भाई ने जैसा बताया फलाना पॉइंट पे मत जा, मत, अश्लीलता होती है, गाने बजते में देखते हो कि कोई माँ चाहेंगी, कोई बाप चाहेगा मेरा बच्चा वहाँ जा, तो ये क्यों नहीं समझ रहे हो भाई? जब कल खुद का औलाद होंगे और जब औलाद को रोकने जाओगे और वो जब ऐसा जवाब देंगे जब समझेगा। जैसे हमारे भाई ने वो कितनी बड़ी बात बोला कि हाँ आज वो माशाल्लाह क्यों बाप बन गया, महज उसका बच्चा एक डेढ़ साल का है, हम जानते हैं उसकी कैफियत। तो आखिर उनकी वालिदा बोलने पे मजबूर हो गई ना कि जैसा तेरा बच्चा एक डेढ़ साल का है और तेरी हालत है, हमने तो पाला है तीस तीस साल, और फिर जब नाफरमानी करता है और हमें सुनने में आता है कि हमारा बच्चा फलाना गुनाह में मुब्तला है, तो हमारा दिल क्या बोलता रहेगा? तो क्या इसीलिए उन्होंने हमें पाला है क्या हम ऐसा करें ये दिन देखने के लिए? तुम्हारे को कोई बाहर वाला नसीहत करे, कोई दोस्त नसीहत करे, वो तुम्हारे को डाइजेस्ट होता है। लेकिन अम्मी ने बोला अरे अम्मी क्या, अरे अब्बा क्या, तो फिर कौन बोलेगा? और जब बाप बूढ़ा हो जाता है तो आजकल बच्चे आग दिखाने लगते, तेवर दिखाते उस बाप को, क्या बेस पे तेवर दिखाते हो तुम, क्या जब तुम्हारी कुछ औकात नहीं थी तो उसने तुम्हें लोगों से बचाया है। तुम चलना नहीं चलते थे, तुम जब चलने लगे तुम बाहर झगड़े करके आओ तो वो ढाल बन के खड़े रहा तुम्हारे पीछे, और आज उसकी उम्र हो गई है तो उसको आग दिखाते हो। और खुद के ऊपर इतना तकब्बुर करने की क्या चीज़ है जब तेरा दुनिया में आना ही दो शर्मगाह की वजह से। एक तो माँ की शर्मगाह, एक तो बाप की, और उस बाप को और उस माँ को। अरे किसी का जब पेट खराब होता है हम में से, किसी को पोटी नहीं होती या कुछ मसला होता है पेट में, अरे यार रात नहीं सो निकालते अपन, सो नहीं पाते, एक जिंदी जान को पालना, हाँ वो माँ का दर्द, वो माँ की तकलीफ, ये सब मजाक हो चुका है। इतना फॉरेन चीज़ें, इतना वेस्टर्न कल्चर अपना चुके हैं कि अपन वैसे ही हो गए। एटलीस्ट ये चीज़ तो मत जाने दो अपने माशरे से यार, इतने तो बेगैरत मत बनो। अभी भी अपने अपने माँ बापों के पास जाओ, गिड़गिड़ा के माफ़ी मांगो कि अम्मी गलती हो गई, अब्बा गलती हो गई, इंशाल्लाह आइंदा नहीं करेंगे। अरे Quran की एक आयत का मफहूम है कि जब वो बुढ़ापे की एज को पहुंचे और तुम उनको उफ तक ना कहो, उफ, खाली अगर तुम्हें इस्लाम से रोक रहे तो बस, उसके अलावा उनका हर हुक्म तुमको मानना है। You have to surrender. कहा वालिदा ने आवाज़ दी, वालिद ने आवाज़ दी, लब्बैक मत करो यार प्लीज़। ये मैं बोल इसके लिए रहा हूँ क्योंकि हमें कई माँ बापों के फ़ोन आ रहे हैं कि हमारी औलाद ऐसी हो गई है कि हमने जिनको खिलाया पिलाया, देखो बेशक रिस्क अल्लाह देता है, लेकिन Maa Baap वो चीज़ है। देखो बाजू वाले का बच्चा रोए तो सर में दर्द होता है और ख़ुद का बच्चा दर्द हो तो दिल में दर्द होता है। ये किसने दिया? ये अल्लाह के तरफ से। इसलिए अल्लाह ने माँ के पैर में जन्नत रखा है। यार जन्नत को पाने के लिए तो हम ये सब कर रहे हैं ना भाई। हर कोई जन्नत में जाना चाहता है कि नहीं जाना चाहता?
तो फिर जिसके पैर में जन्नत है उसके लिए क्यों नहीं करते हो कुछ? जो जन्नत का दरवाज़ा है उसके लिए क्यों नहीं करते कुछ? आसान है, इतना तंगस्ती का माहौल है, इतनी बेरोज़गारी फैली है, तुम्हारे बाप ने तुम्हारे पे आँच आने दी है क्या? कैसा भी कुछ भी करता है लाके खिलाता है। आज उसे तेवर क्या हिसाब से दिखाते हो? ये कौन सा बल में बल है? अल्लाह के वास्ते ये सब चीज़ों की वजह से जो मामलात हो रहे हैं हमारे बस्तियों में और पूरे वर्ल्ड में, सही में ज़मीन चीख मारती रहेंगी जब तेवर दिखाते रहेंगे ना अपने माँ बाप को कि अल्लाह हुक्म दे निगल दो इनको।
आपने जैसा अभी बोले कि यानी कॉल जो हम लोग के इसमें आते हैं तो यानी हम लोग के यानी सब रहते हैं फ्रेंड सर्कल में बैठे ले तो फिर कभी घर वालों के कॉल आए तो फिर कॉल कट करते, अरे फिर बाद में कभी ज़्यादा कॉल आए तो फिर नहीं कॉल करके बोलते क्या मम्मी सता रहे हो, दोस्त लोग के साथ बैठा हो।
हम्म हम्म हम्म
तो फिर वो बार बार ये नहीं वही बात होती है क्या माँ बाप की नाफरमानी ये वो। तो फिर आजकल ये नहीं ना क्या लोग बोलेंगे क्या तू बयान में आया तो तू भी नाफरमानी करता है, तो मैं बोलता हूँ कि हाँ मैं तो करता ही हूँ वैसा, ये क्योंकि यानी इतनी समझ नहीं है और मेरे को समझ भी है तो फिर यानी आजकल के साथ दोस्त भड़काते क्या तू उधर घर में बैठा है, तू भी चल हम लोग के साथ, तो फिर उनके ताव में आके फिर अपन भी माँ बाप लोग को ये बोलेंगे नहीं हम नहीं आएंगे, तुमको जाने का ही है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
तो वही बात यही होती है क्या आजकल यानी माँ बाप का यानी जिसके पास नहीं है माँ बाप, जिसको यानी नेमत ही नहीं मिली, यानी जो यानी बचपन में जिसके माँ बाप का इंतकाल हो चुका है, उन लोग के ऊपर क्या बीतती है, और अपने पास माँ बाप होके अपन उनकी फ़िक्र नहीं कर रहे, उनकी नाफरमानी कर रहे, वो बहुत बड़ी बात होती है। इसके लिए अपन अपने माँ बाप का यानी अच्छे से ख्याल रखे, यानी झिड़की ना दे, क्योंकि आजकल यानी वही हुआ क्या बच्चे अपनी माँ बाप की बात नहीं सुनते, और वही हाल अपने साथ ही होता है ना उल्टा, यानी अपन अपने माँ बाप की बात नहीं सुनते, उल्टा अपने साथ ही बुरा होता है, कुछ हादसा हो जाए यानी अपन यानी माँ बाप ने टोके कि नहीं इधर मत जा, फिर उधर जाके कुछ हादसा हो जाए।
माशाअल्लाह, बिल्कुल। हम्म
मैं कोशिश करूँगा क्या माँ बाप की नाफरमानी ना करूँ, और मैं मेरे दोस्त लोग को भी वही बोलना चाहूँगा अपने माँ बाप की नाफरमानी ना करे।
बिल्कुल माँ बाप। देखो फारिस भाई ने जो एक चीज़ बताया मैं उस पर बोलना चाहूँगा कि हमारी जो सोसाइटी है उसकी मेंटेलिटी है, जैसा अभी वो आया बैठने बयान सुनने या कुछ, तो बस अब तुम फरिश्ते बन जाओ, तुमसे अब गुनाह ही नहीं होना चाहिए। अरे ये कौन सी बात है यार, जिस वक्त जो बंदे को जिस वक्त जैसी हिदायत है वो अमल कर रहा है। अब इंसान है, आज नहीं कल कोताही होती है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस का मफहूम क्या है कि बनी आदम से तो गलती होने ही वाली, लेकिन उनमें बेहतर वो है जो रिपेंट करे। तो आदमी तौबा करे और ये मत सोच रखे कि आज मैं इधर आके वीडियो दे रहा, कल मुझसे लोग क्या सोचेंगे। भाई लोगों का सोचेंगे तो अपन रह जाएंगे। अल्लाह का खौफ रखे और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हर किसी में माँ बाप जो हयात है उनको हयाती तंदुरुस्त दे, उनकी औलाद उनके आँखों की ठंडक बनाए, और अल्लाह जिनके माँ बाप इंतकाल कर गए उनकी मगफ़िरत फरमा, उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमा, उनके कब्रों को नूर से भर दे।
आमीन।
व आखिर।